हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका मेरे चैनल StUdYpOiNt पे। तो हमने केमिस्ट्री की सीरीज़ शुरू की थी, उस सीरीज में मैं आपके लिए सेकंड पार्ट लेके आई हूँ। हम इसमें एमसीक्यू क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट एमसीक्यू एग्जाम में पूछा जाता है। तो चलिए शुरू करते हैं हम अपने आज की वीडियो। मुहासे के निशान को कम करने के लिए इनमें से कौन सा सबसे अच्छा घरेलू उपाय है? तो वो है दही। सेकंड क्वेश्चन देखते हैं, कौन सा बायोसाइड का एक रूप नहीं है? तो वो है ब्लीच। ब्लीच इनमें से बायोसाइड नहीं है। बायोसाइड कैसे काम करता है? How biocide work. तो ये क्या करता है? ये बैक्टीरिया को कंट्रोल करता है, बैक्टीरिया को नियंत्रित करता है। कृंतकनाशक क्या है? तो ये है एक पेस्टिसाइड, एक कीटनाशक। सबसे अधिक इस्तेमाल किया जाने वाला कृंतकनाशक प्रकृति में डैश होते हैं। क्या होते हैं? ये होते हैं एंटी कोगुलेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, प्राकृतिक रबड़ एक डैश है जिसमें उच्च लोच होती है, यानी हाई इलास्टिसिटी होती है। तो ये होता है इलास्टोमेर। एनबीआर क्या है, यानी एनबीआर की फुल फॉर्म बताइए। तो ये आपके चार ऑप्शन हैं, तो इसमें इसका आंसर है N acrylonitrile butadiene rubber. Next question है, एक सिंथेटिक रबड़ का भार डैश होता है, तो ये होता है हायर मोलिकुलर। निम्नलिखित में से कौन पीवीसी का पूर्ण रूप है, यानी फुल फॉर्म ऑफ पीवीसी? तो इसकी फुल फॉर्म होती है पॉलीविनाइल क्लोराइड। किस क्षेत्र में पेट्रोलियम का उपयोग नहीं किया जाता? ऑटोमोबाइल, पेट्रोकेमिकल, चिकित्सा या फिर मार्केटिंग। तो दिख रहा है सिर्फ मार्केटिंग में पेट्रोल का यूज़ नहीं किया जाता, बाकी इनमें किया जाता है। पानी की बूंदें गोलाकार क्यों होती है? जो वाटर ड्रॉप होती है वो स्फेरिकल होती है, क्यों होती है? वो होती है सरफेस टेंशन की वजह से। ए एस एल वी का पूर्ण रूप क्या है, यानी फुल फॉर्म बताइए ए एस एल वी की। सो, इसकी फुल फॉर्म होती है संवर्धित उपग्रह प्रक्षेपण यान, यानी augmented satellite launch vehicle. Next question है हमारा, बैटरी का क्या अर्थ है? सो, बैटरी होती है बिजली प्रदान करने के लिए रासायनिक क्रिया का उपयोग करता है ये। Uses chemical action to provide electricity.
नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रोटीन की निम्नलिखित में से कौन सी संरचना प्रोटीन डेटा बैंक में संग्रहित है? Which of the following structure of protein is stored in protein data bank? तो वह है थ्री डायमेंशनल स्ट्रक्चर, यानी थ्री आयामी संरचना। यह हमारा लास्ट क्वेश्चन है इस वीडियो का। सो, निम्नलिखित में से कौन सा अनुवांशिक रोग ज़्यादातर लड़कों को प्रभावित करता है? यानी जेनेटिक डिसीज की बात है यहाँ पे, जो मोस्टली बॉयज़ को अफेक्ट करता है। सो, वो है आगम ग्लोबुलिनीमिया। सो, ये हमारी आज की वीडियो थी।